बीकानेर लव जहाद का मामला तर-तर तूल पकरतावा नजर आ रहा है और इस बार राष्टी लोगतांत्रिक पार्टी के राष्टी सेमज़ खनुमान बेनिवाल और अशोग गैलोत आमने सामने हो गए है नमस्कार मित्रों आप देख रहे हैं दस उगम जहां खबर के और आगे बढ़ें उससे पहले आपको बता देंगे अगर आप दस उगम पर पहली बार विजट कर रहे हैं तो आज ही सेनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको राजस्तान से इत भारत की तमाम खबरें मिलती रहें आई हम बात करते हैं खबर की बीकानेर की प्रेम विवा जैसी खटना से बालिका के माता-पिता वपरिवार जन भई भी थे यानि पब्लीक पूरी प्रहसान है क्योंकि अगर ऐसी गड़नाय दिनों दिन बढ़ती गई तो राजस्तान और पूरे भारत के अंदर ऐसी गड़नाओं का कोई आर पार नहीं होगा आमेसा ऐसी ही खबरे सामने आती रहेगी आपको बता देगी राष्टी लोगतांत्री पार्टी के राष्टी से घनुमान बेनिवाल ने अशो गयलोत को आड़े हाते लिया है बीकानेर की प्रेम विवा को लेकर कहा अनुमान बेन ऑष्टी ये सथ जास कर सत्यता को सामने लाइड उच्छी दन्याई कि आजाए और कुछ लोग इसपर राजनेती है, राजनेती मामला नहीं है राउजनेती नहीं करें राष्टी लोगता अंतरिक पार्टी के राष्टी सन्युचर खनुमान बेनिवाल ने असो गयलोत से निवेदिन क्या है कि इस मामले को निस्पक्स जास करें और राजस्तान की पुलीस और बीकानियर की पुलीस को काहें कि अगर आप इस मामले को निस्पक्स जास नहीं करते हो तो आप क्या पुलीस जंदा की सेवा करोगे आपको क्या लगता है इस लवजयाद को लेकर आप कम गरुद राजस्तान के अंदर बेटियों को बच्चा पाएंगे दोस्तों ये थी खबर और ऐसी खबरों से लेटेस्ट खबरों के साथ अपडेट होने की कोशिस करते हैं तब तक आप बने रो आपके और अपने चैनल दासुकम के साथ ने खबरों के साथ मिलते हैं